हेलो बच्चों, आज हम लोग देखते हैं हमारा JEE Mains का जो पेपर हुआ था उसका solution. So myself Tarachand, team math CLC Sikar. So चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। Coefficient of x to the power five in the expansion of this. देखिए इसके एक्सपेंशन के अंदर x की पावर फाइव का कोएफिशिएंट निकालना है। देखिए ध्यान से, अगर अगर हम इसको एक्सपेंड करते हैं तो यहाँ से क्या आ रहा है, fifteen C zero plus fifteen C one into x cube plus fifteen C two into x की पावर सिक्स। अब आप समझ गए होंगे मैं इसका आगे क्यों नहीं लिख रहा हूं, क्योंकि इसके आगे x की पावर फाइव से बड़े कोएफिशिएंट्स ही आएंगे, ठीक है ना, इससे लेस नहीं आएंगे। फिर लिखते हैं दूसरे वाले को एक्सपेंड करते हैं, देखिए क्या आएगा, ten C zero plus ten C one into x square plus ten C two into x की power four plus ten C three into x की पावर सिक्स। एंड अगेन आप समझ गए होंगे कि इसके आगे x की पावर फाइव से बड़े कोएफिशिएंट्स आएंगे, तो वहां से कहीं से भी हमें x की पावर फाइव का कोएफिशिएंट नहीं मिलेगा। अब देखिए बात करते हैं कि किस किस तरीके से हमें x की पावर फाइव के कोएफिशिएंट्स मिलेंगे। तो देखिए फिफ्टीन सी जीरो को अगर किसी के भी साथ मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो टू फोर सिक्स ऐसा आएगा, x की पावर फाइव कहीं नहीं आएगा, मीन्स ये वाली टर्म किसी के साथ में आपके पास में नहीं होगी। X cube को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगी, देखिए इसको इसके साथ में अगर मल्टीप्लाई करोगे fifteen C one into ten C one, तो इसका कोएफिशिएंट कितना आएगा, x की power three plus two five, x की पावर फाइव आ जाएगा। इसके बाद में इसके अलावा और किसी के भी साथ मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव नहीं आएगा, तो एक कोएफिशिएंट तो ये आएगा। फिर आ गया यहाँ पर सिक्स, तो सिक्स को देखो इधर किसी से भी करोगे तो छह से बड़ा आएगा, that means इसके बाद में कोई कोएफिशिएंट नहीं आएगा, सिर्फ एक यही होगा। So fifteen C one will be fifteen, ten C one will be ten, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा that is one fifty. और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, सेकेंड ऑप्शन, जो कि इस क्वेश्चन के अंदर हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है सभी को? चलिए सो आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्वेश्चन नंबर टू क्या है देखिए हमारा, उसके बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपसे पूछा है if one term is randomly selected from the expansion of this, ठीक है ना, इसके एक्सपेंशन में से एक टर्म आपको सिलेक्ट करनी है, then the odds in the favour of the term of being irrational will be. तो देखिए इरेशनल का निकालना है, मींस आपको ऊपर तो देखना है क्यू डैश इरेशनल टर्म और नीचे आपको देखनी है रेशनल टर्म्स, ठीक है ना। तो इरेशनल और रेशनल का आपको क्या करना है बच्चों, रेशियो फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसमें रेशनल टर्म्स कितनी होगी। तो कैसे निकालते हैं बच्चों, टू और थ्री, ठीक है ना। इसके अंदर जो ये हमारे पास में क्या आ रहे हैं, ये जो टर्म्स आ रही है टू एंड थ्री, ठीक है ना, इन्हीं टर्म की हेल्प से आएगा हमारे पास में। और टू और थ्री से का एलसीएम कितना आएगा, सिक्स। तो जब आर आपका सिक्स का मल्टीपल होगा तब तब क्या होगा, रेशनल टर्म आएगा। तो आर की क्या क्या पॉसिबल वैल्यूज आ सकती है बच्चों, जीरो सिक्स, सिक्स के मल्टीपल्स twelve, eighteen, twenty four and thirty. जब जब आर आपके पास में इसमें से होगा तो आपको रेशनल टर्म्स मिलेगी। तो कितनी आएगी बच्चों, एक, दो, आ, तीन, चार, पाँच एंड छह। सो टोटल जो रेशनल टर्म्स होगी आपके पास में वो कितनी आएगी बच्चों, सिक्स। और रेशनल सिक्स हो गई तो इरेशनल कितनी होगी, तो एक बाइनोमियल के अंदर टोटल जो टर्म्स होती है आपके पास में कितनी होती है, वो थर्टी वन होती है बच्चों, थर्टी नहीं होती है ना, thirty plus one, so that is thirty one. So thirty one में से सिक्स को अगर आप सब्ट्रैक्ट कर दो तो पीछे कितनी बचेगी बच्चों, ट्वेंटी फाइव। सो ऊपर आ जाएगा आपके सामने ट्वेंटी फाइव, नीचे आ जाएगा सिक्स, और इन्हीं दोनों का जो रेशियो होगा वही होगा बच्चों आपका आंसर। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है आपका, fourth option. So question number two का जो सही आंसर होगा that is fourth option. Clear. चलिए फिर आगे चलते हैं और बात करते हैं next question, that is question number three. क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर देखो आपने दे रखा है a bag contain two n plus one coin, it is know that n of these coins have a head on both side. देखिए टू एन प्लस वन में से एन जो है आपके पास में उसमें दोनों साइड पर हेड है, तो आपको हेड की प्रोबेबिलिटी ही पूछी गई है। सो टू, अ, सबसे पहले तो कितने हैं आपके पास में, सो टू एन प्लस वन में से एन के अंदर हेड है और एन में बोथ साइड हेड है, तो बोथ साइड हेड है तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी हो जाएगी वो कितनी आ जाएगी, वन प्लस जो रिमेनिंग है आपके पास में टू एन प्लस वन में से वो कितने हैं, एन प्लस वन, ठीक है, उसके अंदर क्या है, उसमें हेड और टेल दोनों है, ठीक है ना। Where the remaining n plus one coins are fair, fair होने का मतलब क्या हुआ, उसमें हेड और टेल दोनों है, तो एन प्लस वन के अंदर हेड और टेल दोनों है, तो वहां पर हेड की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो कितनी होगी, वन बाई टू, ठीक है। एंड आपसे पूछा है coin is selected at random from the bag and tossed once, if the probability that toss result is head, means ये जो आपने निकाली है ये हेड की प्रोबेबिलिटी है। अगर हमसे टेल की पूछी होती तो हम इसको वन में से माइनस कर देते या उल्टा कर लेते फिर, ठीक है। टेल के लिए ये जीरो हो जाता, ये वन बाई टू ही होता। तो अब बात कर लेते हैं इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी देर की अपने को, that is thirty one divide by forty two, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे सामने जो आंसर आएगा, ठीक है ना, वो एन की वैल्यू जो आएगी वो कितनी आएगी बच्चों, टेन आएगी। इसको आप बड़े आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है। चलिए फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या है देखिए question number four. Question number four के अंदर आपको दे रखा है कि f of x will be equal to this, ठीक है ना, ये एक फंक्शन दे रखा है। If an element is selected from the set S, then the probability that it lies in the range of fx। तो इस fx की आपको रेंज निकालनी है सबसे पहले, और दस में से एक एलिमेंट सेलेक्ट करने हैं। सो टोटल आउटकम्स तो हमारे पास में कितने हो जाएंगे बच्चों, टेन हो जाएंगे। तो सबसे पहले इसकी रेंज निकालने के लिए इसको रेशनलाइज करते हैं, तो क्या आता है देखो, फोर इंटू इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो x plus one minus three plus x और divide by x minus one तो रहेगा, और साथ में कितना आएगा बच्चों, साथ में आ जाएगा root over x plus one plus three minus x, ये आ जाएगा अपने पास। अब देखो X plus x two x minus two, तो टू बाहर आ जाएगा, that is eight, और x minus वन से x minus one cut जाएगा, और divide by x plus one plus three minus x. तो इसकी आपको क्या करनी है बच्चों, रेंज निकालनी, ठीक है। इसकी रेंज निकालने के लिए क्या करते हैं अपन, पहले नीचे वाले की रेंज निकाल लेते हैं, root x plus one plus three minus x की रूट, और फिर क्या कर देंगे बच्चों अपन, फिर अपन उसको रेशनलाइज कर, आ, उसका जब एक रेंज आ जाती है फंक्शन के तो आप उसके रेसिप्रोकल की रेंज उसकी हेल्प से निकाल सकते हैं। तो कैसे निकलेगी इसकी रेंज, उसके लिए इस फंक्शन को डिफरेंशिएट करते हैं और देखते हैं। चलिए बात करते हैं इसके बारे में। So root x plus one को डिफरेंशिएशन कितना होगा बच्चों, two time root x plus one, ठीक है, माइनस साइन इसका डिफरेंशिएशन होगा one upon two time root over three minus x, ठीक है। टू से टू कट जाएगा जब जीरो के बराबर करोगे और ये दोनों बराबर। सो एक्स प्लस वन बराबर थ्री माइनस एक्स, ठीक है। सो टू एक्स बराबर फोर, एक्स बराबर टू। इसका क्या मतलब हुआ कि x equal to to के ऊपर इस पर पॉइंट ऑफ मैक्सिमा या पॉइंट ऑफ मिनिमा लाई करेगा। अच्छा, इसकी जो डोमेन की अगर बात करेंगे आप तो डोमेन इसकी आएगी बच्चों आपकी माइनस वन से थ्री, और माइनस वन से थ्री के बीच में भी एक पॉइंट आएगा जहां पर ये मैक्सिमम या मिनिमम आपका होगा। तो आप इसको जब चेक करोगे तो इसका जो साइन चेंज होगा, ठीक है, उसके करस्पॉन्डिंग आपको पॉइंट ऑफ मैक्सिमा मिलेगा, ठीक है। इसका मतलब माइनस वन और थ्री में से किसी एक पॉइंट पर मिनिमम होगा। चलिए चेक करते हैं, थ्री पर ये जीरो होगा, माइनस वन पे ये जीरो होगा, थ्री पर इसकी वैल्यू टू होगी, माइनस वन पर इसकी वैल्यू टू होगी। That means f of minus one की या एफ ऑफ थ्री की जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है बच्चों, टू, और एफ ऑफ टू की वैल्यू कितनी आ रही है, टू की वैल्यू अगर आप चेक करेंगे टू प्लस वन थ्री और three minus two that is one. यहाँ पर टू के बारे में बात करें, ठीक है, यहाँ से कितना आया था, ये इधर चला जाएगा टू एक्स टू, तो एक्स बराबर वन आएगा, सॉरी यहाँ पर कितना आएगा वन, तो वन पुट करेंगे one plus one root two और root two, so that is two root two. लेकिन ये किसकी रेंज आई है, ये इसके रेंज आ रही है, इसकी रेंज कहां से कहां आ गई अपनी, टू से लेकर के टू रूट टू तक, ठीक है। तो इसके जो रेसिप्रोकल होगा उसकी रेंज कहां से कहां आएगी, ठीक है, तो उसकी रेंज आएगी आपके पास one upon two root two से लेके टू तक, ठीक है। और इसको एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसकी रेंज कितनी आएगी, eight upon two root two, ठीक है। सो एट अपॉन टू कितना हो जाएगा, four upon root two, so that is two root two से लेकर के वन बाई टू है। सो इसको एट से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर तक, तो ये आएगी आपके पास में इसकी जो आपका ये जो फंक्शन है इसका, इसमें अपन ने क्या किया, इसकी रेंज निकाली पहले तो ये आ गई, फिर उसको रेसिप्रोकल किया और उसके बाद एट से मल्टीप्लाई कर दिया। तो इस रेंज के अंदर कितने कौन कौन से इंटीजर्स आ रहे हैं, तो इसमें दो इंटीजर्स आएंगे बच्चों, एक थ्री और दूसरा फोर, ठीक है। तो आपके जो फेवरेबल आउटकम्स होंगे यहाँ पर वो कितने होंगे, दो, और टोटल आउटकम कितना है बच्चों, दस, तो दो बटे दस कितना आएगा, एक बटा पांच, ठीक है। और यही होगा बच्चों आपका answer, that is option number one. Clear है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको दे रखा है in how many ways can a selection of five letter be these numbers. In numbers में से पांच लेटर आपको सिलेक्ट करने हैं, किस किस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे तरीके होते हैं। सबसे पहले पांचों के पांचों आइडेंटिकल हो, ठीक है, तो इसका क्या तरीका है, इसका एक ही तरीका है बच्चों, वो इस पांच ए में से आने चाहिए, तो one C one, that is only one way, ठीक है ना। पांच five A's will be comes from एक तरीके, एक तरीके से आ सकते हैं, पांचों एज जब होंगे तब आपके पास में पांचों आइडेंटिकल अल्फाबेट्स होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं बच्चों चार आइडेंटिकल अल्फाबेट्स एक डिफरेंट, तो चार आइडेंटिकल देखिए इन दो ग्रुप में से आ सकते हैं, इसमें से भी आ सकते हैं, इसमें से भी, ठीक है। तो आपको इन दो में से कोई भी एक ग्रुप सेलेक्ट कर लीजिए, उसमें आपको चार अल्फाबेट्स मिल जाएंगे। एक रिमेनिंग जो अल्फाबेट्स है इसमें से सिलेक्ट एक ही होगा, तो आपके पीछे कितने बचेंगे, टोटल पांच है, तो उन चार में से कोई भी एक ग्रुप सेलेक्ट कर लीजिए, वहां से आपको एक सिंगल अल्फाबेट मिल जाएगा। अब आप कहेंगे कि सर अगर ये सिलेक्ट होगा तो चार मिलेंगे, तो चार मिलेंगे तो मिल जाएंगे, हमें तो एक जरूरत है, उन चार में से एक ले लेंगे, ठीक है। तो इसमें हमेशा क्या करते हैं, ग्रुप का सिलेक्शन करते हैं, ठीक है। तो कितना आएगा, four C one into two C one that is eight. फिर आगे चलते हैं, ये तीनों आइडेंटिकल है, ठीक है, इसमें एक ही पॉसिबिलिटी होगी। अब तीन आइडेंटिकल एक जैसे, अब इसमें दो केस बन जाते हैं, या तो दोनों आइडेंटिकल हो सकते हैं और या फिर आपके सामने क्या हो सकते हैं, दोनों डिफरेंट हो सकते हैं। तो दोनों का सिलेक्शन अलग अलग तरीके से होगा। सबसे पहले तो तीन आइडेंटिकल का सिलेक्शन तो दोनों में एक ही तरीके से होगा। तीन आइडेंटिकल कौन कौन से में से आ सकते हैं, पहले तीन ग्रुप में से, तो थ्री सी वन यहां पर आएगा, थ्री सी वन ही आपके पास यहां पर आएगा। अब बात करते हैं इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको एक अल्फाबेट और चाहिए जिसके अंदर कम से कम दो अल्फाबेट, एक ऐसा ग्रुप चाहिए जिसमें दो अल्फाबेट, तो एक सिलेक्ट हो चुका है, तो पीछे आपके पास में ये तीन बचे हुए हैं, इन तीन में से आप एक सिलेक्ट कर लीजिए, तो वहां से आपको दो अल्फाबेट्स मिल जाएंगे। इसके अंदर आपको दो सिलेक्ट करने हैं, ठीक है, और उसके अंदर एक अल्फाबेट होना चाहिए, मीन्स ये जो चार है, ठीक है ना, इसको भी इसके साथ मिला ले, तो यहाँ पर ये जो चार है इसमें से आप दो सिलेक्ट कर लीजिए, वहां से आप उन दोनों ग्रुप्स के अंदर आपको एक एक अल्फाबेट्स मिल जाएंगे। आपको सिर्फ सिलेक्शंस करने हैं, तो यहाँ से आएगा नाइन और सिक्स इंटू थ्री यहाँ से कितना आएगा बच्चों, एटीन। फिर आगे चलते हैं, ये हो गया आपके तीन आइडेंटिकल और दो आपके पास में कैसे डिफरेंट। अब बात करते हैं बच्चों दो आइडेंटिकल। अच्छा, इसमें बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं कि दो आइडेंटिकल और फिर तीन एक जैसे आइडेंटिकल, तो ये तो बच्चों यही केस हो जाएगा आपके पास, दो आइडेंटिकल तीन आइडेंटिकल, ये दोबारा नहीं करना है आपको, ठीक है ना। दो आइडेंटिकल के साथ में भी दो केस बन सकते हैं, या तो दो फिर आइडेंटिकल और एक सेम, और या बच्चों दो आइडेंटिकल के अंदर आपके पास में तीनों के तीनों डिफरेंट, ये दो केस बनेंगे। इसमें आपको क्या करना है, इसमें दो अल्फाबेट्स वाले ग्रुप सेलेक्ट करने हैं, कितने सेलेक्ट करने हैं, दो। तो ऐसे अपने पास में कितने थे बच्चों, चार थे, जिसके अंदर कम से कम दो हो, तो चार में से दो सेलेक्ट कर लीजिए। अब की बार दो सेलेक्ट हो चुके हैं, अब पीछे तीन बचेंगे, तो उन तीन में से आपको फिर से एक ग्रुप सेलेक्ट करना है, so that is three C one, ठीक है। So four C two into three C one ये आ जाएगा हमारे पास में यहां पर। अब इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं Four C two six into three, ये भी एटीन हो जाएगा। इसके अंदर बात करें तो इसमें एक सेलेक्ट करना है सबसे पहले तो, so that is four C one, ठीक है। आपके पास में दो आइडेंटिकल के कितने ग्रुप है, चार, तो फोर सी वन, और अब तीन सेलेक्ट करने तो पीछे जो चार ग्रुप बच गए उसमें से तीन सेलेक्ट कर लीजिए, so that is four C three. तो कितना आएगा, four into four that is sixteen, और एक लास्ट केस और बचता है बच्चों, चारों पांचों के पांचों different A B C D E. तो इसका फिर से देखो बच्चों आपके पास एक ही तरीका होगा, ठीक है। उसमें क्या हो जाए आपके पास में, इन पांचों ग्रुप्स को सिलेक्ट कर लो आप फाइव सी फाइव, जिसमें आपको एक एक अल्फाबेट्स मिल जाएगा, सो that is one, ठीक है। इन सबको जोड़ देते हैं, देखिए हमारा आंसर आ जाएगा नौ और एक दस, ध्यान से देखिएगा एटीन प्लस एटीन थर्टी सिक्स, ठीक है ना, टेन, नौ नाइन और एक टेन, क्या बच गया sixteen plus eight twenty four plus one twenty five, कितना आएगा छह पांच ग्यारह, तीन दो पांच छह और एक सात। सो टोटल केस बन जाएंगे बच्चों आपके सामने सेवेंटी वन, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा क्या आंसर, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं next question, that is question number six. क्या आ रहा है देखो इसमें, number of ways so that two into two matrices are invertible. देखो बच्चों मैट्रिक्स इन्वर्टिबल कब होगी, जब उसका क्या हो बच्चों, उसका डिटर्मिनेंट क्या हो, नॉन जीरो, ठीक है। और दो बाई दो की बनानी है आपको, तो नॉन जीरो कब होगा देखो बच्चों, या तो ये दोनों एलिमेंट्स वन हो जाए और उधर से जो कैलकुलेशन करें अपन वो जीरो आ जाए, तो उसमें भी तीन पॉसिबिलिटी है बच्चों। तीन पॉसिबिलिटी क्या है देखो, एक तो इसके अंदर यहां भी वन आ जाए, यहाँ जीरो आ जाए, ठीक है। ऐसे ही आपके पास में वन वन के साथ में इधर जीरो इधर वन आ जाए, या फिर बच्चों देखो आपके पास में यहाँ पर तो वन वन है, ये दोनों के दोनों जीरो आ जाए, ये तीन पॉसिबिलिटी है। क्या दोनों जीरो आ जाए तो एक पॉसिबिलिटी, और एक जीरो और एक वन आए तो ऐसी दो मैट्रिक्स है, तो ऐसी कितनी बन जाएगी बच्चों आपके सामने, तीन मैट्रिक्स बन जाएगी। इनका डिटर्मिनेंट कैसा होगा, नॉन जीरो। ये हमने इस तरीके से बनाया है कि एक साइड का मल्टीप्लीकेशन जीरो और एक का नॉन जीरो आ जाए। ऐसे आप दूसरा वाला कर लीजिए, ठीक है ना, ये दोनों को वन ले लीजिए और यहाँ पर वो केसेस बनाइए, तो यही तीन केस बनेंगे। देखो जीरो वन, हाँ, फिर एक बार आपके पास में वन जीरो यहाँ पर आ जाएगा, और फिर आपके पास में एक बार दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे बच्चों, जीरो। तो तीन मैट्रिसेज आपके पास ये बन जाएगी। ऐसा ही पॉसिबल है, इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी है नहीं कि एक तो कंफर्म है जीरो होना है और एक को नॉन जीरो रखना है। तो ये आपके पास में टोटल छह मैट्रिसेज बन सकते हैं जीरो और वन से, और यही है बच्चों आपका आंसर। इसी तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। क्या है देखो, इसके अंदर आपको इसके लास्ट दो डिजिट्स फाइंड आउट करने हैं। Last two digit find out करने के लिए देखो क्या करेंगे, देखिए वन है तो लास्ट डिजिट तो वन होगा, इसमें कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है, क्यों? और वैसे भी देखिए अगर आप ऐसा कर भी लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। थर्टी प्लस वन की पावर टू हंड्रेड, इसको ऐसे लिखेंगे तो देखो रिमेनिंग इनिशियल जितनी भी टर्म्स है वो सारी की सारी टर्म तो आपके पास में आती रहेगी, ठीक है ना। एक लास्ट की दो टर्म लिख रहा हूं मैं ना, सबसे पहले तो सेकंड लास्ट टर्म होगी बच्चों two hundred C one ninety nine into ten, ठीक है। और इसकी अगली जो टर्म आएगी वो आएगी two hundred C two hundred into ten की पावर जीरो, that is one. अच्छा, वन की पावर टू हंड्रेड आएगा, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना, तो ये आ जाएगा अपने पास में। अच्छा, मैंने यही क्यों लिखा, क्योंकि इसके पहले वाले में टेन का स्क्वायर आएगा तो उसके लास्ट के दो डिजिट जीरो होंगे, ठीक है ना। तो उसको जब इसके अंदर जोड़ोगे ना तो लास्ट के दो डिजिट पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखो बात कर लेते हैं, ये है two hundred into ten two thousand और ये है बच्चों वन। तो ये जो नंबर है ना लास्ट के दो नंबर, इसका जो सम आएगा वो आएगा टू जीरो जीरो वन, ठीक है। और इसके पहले ये जितने भी नंबर्स होंगे इनको जब आप ऐड करोगे तो इनके जो लास्ट के दो डिजिट है ना वो जीरो आएंगे। इसके पहले वाले ये क्या आएंगे इनका नहीं पता, बट ये लास्ट के दो डिजिट जीरो आएंगे क्योंकि उसमें कम से कम आपका टेन का स्क्वायर रहेगा ही रहेगा। तो इसको जब जोड़ोगे आप इसको और इसको, तो आपके पास में यहाँ पर वन और यहाँ पे जीरो आएगा। और आपसे यही पूछा है कि लास्ट दो डिजिट्स कितने होंगे, तो एक जीरो होगा और एक आपके पास में वन होगा। सो जीरो वन। अच्छा, इसमें बहुत सारे बच्चे उल्टा कर देते हैं वन जीरो, ध्यान रखिए पहला डिजिट जीरो दूसरा वन, इकाई पर वन होगा, दहाई पर दस होगा, है ना। Tenth place will be zero and unit place will be one, ठीक है। सही तरीके से करना है आपको। चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर एट, इसके अंदर आपको करना है सम ऑफ the coefficients. तो इसके लिए देखो सबसे पहले तो ये बाइनोमियल एक्सपेंशन है, किसका बाइनोमियल एक्सपेंशन है, x minus three plus four की power ten, N C R A की power n minus r into b की पावर are, ऐसा ही लिखा गया है, आर जीरो से टेन तक। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बचेगा बच्चों x प्लस वन की पावर टेन, ठीक है। अब देखो इसके अंदर आपसे क्या पूछा है, इसके अंदर पूछा है the coefficients of the different powers of x, means x की पावर जीरो का कोएफिशिएंट, x की पावर वन का कोएफिशिएंट, x की पावर टू का कोएफिशिएंट, मींस इन सब का सम पूछा है। और इन सब का सम पूछा होता है तो अपन क्या करते हैं, दोनों साइड में x की वैल्यू वन पुट करते हैं, उधर तो आपके पास में सारे कोएफिशिएंट्स आ जाते हैं और इधर से आपका आंसर आ जाता है that is to की पावर टेन। एक्स की वैल्यू वन पुट करेंगे इसमें तो एक्स बराबर वन पुट करने से कितना आएगा, टू की पावर टेन, जो कितना होता है अपने पास में वन जीरो टू फोर। तो यही आपका आंसर है एट का, second option will be correct. Clear है सभी को? चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों next question, that is question number nine. क्या है, आइए बात करते हैं इसके बारे में। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर देखो आपको क्या करना है। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको एक वर्ड दिया गया है that is दीपमाला, ठीक है ना। दीपमाला से आपको क्या करना है बच्चों, two vowels are together and two other are also together but separated from the first two is. इसका क्या मतलब हुआ कि इसके जो चार वोवल्स है ना, ये दो दो के ग्रुप में आने चाहिए, ठीक है। ये क्या आने चाहिए, दो दो के ग्रुप में आने चाहिए, बट चारों एक साथ नहीं आने चाहिए। दो एक साथ आने चाहिए, फिर दो एक साथ आने चाहिए, लेकिन उसके बीच में कोई अल्फाबेट होना चाहिए। तो एक काम करते हैं, पहले तो देख लेते हैं इसमें कितने बन सकते हैं। तो एक तो ई ई, और ए ए, इस तरीके से आ सकते हैं दो दो के ग्रुप में। अब ऐसा नहीं कहा है कि दोनों ई एक साथ आने चाहिए, आपको ये बोला कि दो वोवल एक साथ और फिर दो वोवल एक साथ आने चाहिए। तो इसके अंदर ऐसा भी हो सकता है आपके पास में, इसके अलावा और पॉसिबिलिटी ई के साथ में ए आ जाए और फिर ई के साथ में ए आ जाए, ठीक है ना, ये पॉसिबिलिटी भी है आपके पास में। ई ई ए ए आ जाए, फिर ई ए और ई आ, ए इस तरीके से आ जाए। फिर और भी पॉसिबिलिटी देखो, ए ई आ जाए, ए ई आ जाए, इस तरीके से आ जाए। तो एक तो आ गया ये, एक आ गया ये दो, एक ये आ गया तीन। अब देखो इसके अंदर और भी आपके पास में पॉसिबिलिटीज हो सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से टोटल कितनी पॉसिबिलिटीज आपके सामने बन सकती है इसके बारे में अपन देख लेते हैं, ठीक है। ऐसा भी आ जाए कि एक जगह पर ई ए आ जाए, फिर एक जगह पर ए ई आ जाए, तो उसके लिए तो इसका अरेंजमेंट्स कर देंगे अपन लोग। तो एक्चुअली ये तीन हो जाएंगे और इसके अंदर फिर क्या हो जाएगा, इसका अरेंजमेंट्स हो जाएगा। देखो दो तो ये हो गया आपके पास में, इसके अलावा क्या है आपके पास में, अच्छा ये आपके पास में क्या आना चाहिए, दो एक साथ और दो एक साथ आने चाहिए, ठीक है। इसको फिर अपन बीच में डालेंगे। इसके अलावा आपके पास में वर्ड्स क्या क्या है, देखो डी पी एम एल, तो पहले इसको अरेंजमेंट्स कर दें चारों का, सो that is four factorial, ठीक है। अब एक काम करते हैं, ये जो पांच गैप्स होंगे इसके बीच में से उनको दो को सिलेक्ट कर लेते हैं, so that is five C two, so four factorial into five C two, ठीक है। अब अपन देख लेते हैं कि ये जो आपके पास में जो आपने दो सिलेक्ट किए इसमें क्या क्या पुट कर सकते हो, ठीक है ना। देखो आपने जो दो चीजें, दो स्पेस सिलेक्ट किए हैं उसमें या तो पहले वाले पे ई ई डाल सकते हो, दूसरे वाले पे ए ए डाल सकते हो। एक तरीका तो ये हो गया, पहले वाली पोजीशन पर ई ई, दूसरे वाले पे ए ए। अब ऐसा हो सकता है पहले वाले पे ए ए आ जाए, दूसरे वाले पे ई ई आ जाए, ये दूसरा तरीका होगा जो आपने सिलेक्ट किए, ध्यान से सुनना। फिर देखो पहले वाले पे ई ए आ जाए, दूसरे वाले पर भी ई ए आ जाए, ये एक तरीका हो गया। अब इसके अंदर और देखो पहले वाले में ई ए और दूसरे वाले में क्या आ जाए, ए ई आ जाए, ठीक है ना। ये आपके पास में क्या हो गया, पहले में ई ए और दूसरा जो आपने आ, जो स्पेस सेलेक्ट किया था ना इसके बीच में, अल्फाबेट्स के बीच में, ठीक है ना, यहां पर और यहां पर, तो ई ए और दूसरे वाले में क्या आ जाए आपके पास में ए ई आ जाए, ठीक है ना। चौथा तरीका, पहले वाले में ई ए के साथ में ई ए आ गया, फिर ई ए के साथ में ए ई आ गया। अब ये चीज उल्टी हो सकती है आपके सामने, ठीक है ना। पहले वाले के अंदर ई ए के साथ में ई ए और ई ए के साथ में ए ई दोनों आ गए। अब आपके सामने क्या हो सकता है, यही चीज उल्टी हो सकती है, ठीक है ना। पहले वाले में क्या आ जाए, ए ई आ जाए, उसके साथ में ई आ जाए, फिर ए ई के साथ में ए ई आ जाए। तो ऐसे दो तरीके आपके पास और हो सकते हैं। तो टोटल कितने तरीके हो गए बच्चों, छह तरीके हो गए। तो ये आपका सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा, so ten into two sixty into four factorial will be twenty four. इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपके पास में आंसर आएगा वन फोर फोर जीरो, ठीक है। इसको आप एक बार देख लेना, इसका अरेंजमेंट छह तरीके से हो सकता है। या तो देखो ई ई और ए ए आ जाए, पहले वाला जो गैप है उस पर ई आ जाए, दूसरे पे ई आ जाए, फिर ए ए और ई ई आ जाए, ये दूसरा तरीका हो गया। तीसरे वाला देखो ई ए के साथ में ई ए आ जाए, ठीक है, फिर ई ए के साथ में ए ई आ जाए, ये चौथा तरीका हो गया, ठीक है ना। जो मैंने लास्ट में छह से मल्टीप्लाई किया ना वो मैं लिख के बता रहा हूं आपको। फिर ऐसा जरूरी नहीं पहले वाले में ई ए आए, पहले वाले में ए ई आ सकता है और दूसरे वाले में भी ए ई, लेकिन इसके बीच में कोई अल्फाबेट होगा क्योंकि इसको अपने फाइव सी टू किया है ना तो इसको गैप में डाल रहे हैं अपन। फिर ए ई के साथ में क्या आ जाए, क्योंकि पहले देखो ए ई के साथ में ए ई आया था, लेकिन अब ए ई के साथ में ई ए भी आ सकता है। तो आपको ये लग रहा होगा ये ई साथ में है, तो साथ में नहीं है क्योंकि इसको अपन ने किस में डाल रहे हैं, गैप में। लेकिन ये जो सारा अरेंजमेंट्स हो सकता है ना वॉवल्स का, वो कितने तरीके से हो सकता है बच्चों, छह तरीके से हो सकता है। आगे बात समझ में सभी को। चलिए अब आगे चल लेते हैं, बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, इसका आंसर कौन सा हो गया, fourth option, one four four zero, that is fourth option, question number nine. ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। टेन में देखो आपको क्या करना है, सिक्स ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन पर आने वाला वर्ड लिखना है। ठीक है, तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हमने एक ए से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स देखे कितने होंगे ना। पहले वाले ए से स्टार्ट होने वाले तो एक दो तीन चार पांच छह, सिक्स फैक्टोरियल, और पीछे दो ए अभी भी रिपीट हो रहे हैं, so two factorial, so that is three sixty. हमारा वर्ड इसके बाद में आएगा, that means वो ए से स्टार्ट नहीं होगा, है ना, ए फिक्स नहीं हुआ है। जब तक आपका अल्फाबेट फिक्स ना हो तो 360 के जैसे अंदर होता ना नंबर, तब तो वो ए से स्टार्ट होने वाला होता, क्योंकि एक से लेके 360 तक ए वाले नंबर से, that means वो ए वाला नहीं होगा। तो फिर हमने देखा एम से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स कितने होंगे, तो इसमें एम को करने के बाद तीन और तीन छह सात सौ बीस, लेकिन इस बार थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे सिक्स से, तो सिक्स से डिवाइड करोगे कितना आएगा one twenty. तो 360 प्लस 120, that means वो एम से भी स्टार्ट नहीं होगा। फिर आगे चल लो एन, एन वाले भी कितने होंगे, सेम होंगे 120, 120, 240। देख अकाउंट करते रहो कहां पहुंच गए, 240 plus 360 there will be 600। हम अपन 600 तक पहुंच गए हैं। अपना नंबर इसके आगे है, that means N भी फिक्स नहीं होगा। फिर आगे चलते हैं तो एन के बाद आता है आर। आर से स्टार्ट होने वाले भी कितने होंगे बच्चों, 120। अब देखो अगर मैं इसमें 120 ऐड कर देता हूं तो अपन अपनी रैंक से आगे निकल गए, that means हमारा वर्ड are से ही स्टार्ट होगा। आर से स्टार्ट होगा मतलब दो ऑप्शन गलत हो गए बच्चों। अब आपको बस इन दोनों में से चेक करना है कि इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा और उसके बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, सो चलिए देखते हैं आ, इसके लिए अपन क्या करेंगे। आर अपना फिक्स हो गया तो आर को यहां से छोड़ दो, बाकियों का अरेंजमेंट्स देखते हैं। अब तो आर के बाद में कौन सा होगा बच्चों, आर के बाद में आर ए। ठीक है, तो आर ए से स्टार्ट होने वाले कितने होंगे इसको चेक कर लेते हैं। तो एक ए को छोड़ो इसमें से, तो दो दो चार और एक पांच, कितने होंगे बच्चों, five factorial by two factorial. ठीक है, five factorial by two factorial, so five factorial by two factorial कितने होंगे, सिक्सटी। तो अगेन अपन देखो सिक्स हंड्रेड प्लस सिक्सटी इसके आगे निकल रहे हैं, that means हमारा दूसरा वर्ड ए भी होगा, ये भी फिक्स हो गया, एक ए को भी छोड़ दिया अपन ने, आर ए।
अब आगे चलते हैं, फिर दूसरे वाले ए को यूज करते हैं, ये ए अपन ने यूज किया। अब कितने बचे, अब बचे चार, तो चार में कितना 24 फैक्टोरियल और 24 factorial, sorry 4 factorial that is 24, और 24 अगर इसमें 600 में ऐड करते हैं तो अपन कहां पहुंच गए बच्चों, 624 पर। हमारा नंबर इसके आगे है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि वो जो वर्ड होगा वो हमारा ए से स्टार्ट नहीं हुआ होगा, क्योंकि ए से अगर स्टार्ट, सॉरी वो हमारा जो वर्ड होगा, ठीक है, अगर अपन इसके आगे चले जाते हैं, ठीक है, तो फिर वहां पर अपने पास में क्या हो जाएगा, अपन इसके इससे आगे पहुंच जाएंगे, ठीक है ना, इससे कितना आगे पहुंच जाएंगे, 600 हमारे पास में था, 624 आ गया, ठीक है, तो उसके अपन और आगे चले जाएंगे। तो फिर अब इसके बाद में क्या करेंगे अपन, इस ए को फिक्स नहीं करेंगे, आर ए एम देखेंगे, ठीक है। आर ए एम से स्टार्ट होने वाले कितने होंगे, एम के बाद दो और दो आपके पास में कितने, चार, तो यहां से स्टार्ट होने वाले बारह अल्फाबेट्स होंगे, और बारह अगर इसमें ऐड कर दोगे तो फिर आप आगे चले गए, ठीक है। That means आपके पास में यहां पर ये जो होगा आपके पास में ये क्या हो गया, फिक्स हो गया, ठीक है ना। एक बार इसमें देखो दोबारा देख लेते हैं अपन यहाँ से, ठीक है ना, आ, ये आपके 360, 120 और 120, तो अपन 600 पे पहुंच गए थे। उसके बाद में फिर अगर अपन और अगला चेक करते हैं तो फिर 120 आता है, तो हम उसके आगे निकल गए। तो हमने आर को फिक्स कर दिया। आर को फिक्स करने के बाद ए से स्टार्ट होने वाले देखे अपन ने 60 आए, ठीक है, और 60 अगर आ गए, ठीक है, तो वो 60 में ही आएगा, that means ए भी अपने पास में फिक्स हो गया। फिर अपन ने वापस ए से स्टार्ट होने वाले आ, करके देखे, ठीक है, तो वो अपने पास में 24 आए, तो हम उसके अंदर रह गए, ठीक है, अंदर रह गए, that means ए अपना फिक्स नहीं होगा। फिर अपन ने वहां पर क्या कर दिया, एम ऐड कर दिया, ठीक है, और वहां पर अपने 24 लिख दिया ताकि अपन 624, क्यों ए से स्टार्ट होने वाले 624 पे खत्म हो जाएंगे। अब 624 के बाद में स्टार्ट होंगे आर ए एम वाले, ठीक है, तो अब कितने वर्ड्स होंगे देखो आर ए एम, ठीक है, तो यहां से स्टार्ट होने वाले जो अल्फाबेट्स है आपके पास ए ए एन वाई, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास में ए ए एम एन वाई, अच्छा एम तो हमारे फिक्स हो गया, ए ए एन वाई चार, so four factorial by two factorial that is twelve. अगर इसमें अपन 12 ऐड कर देते हैं, ठीक है, that means अपन क्या हो गया, अपन तो आगे चले जाएंगे, that means M भी अपना यहाँ पर क्या हो गया बच्चों, फिक्स हो गया, क्योंकि 12 ऐड नहीं करना है अपने को, अपने को 629 लेके आना है। तो फिर अब अपन आगे चलते हैं, आर ए एम ए, इससे स्टार्ट होने वाले कितने होंगे, एक एक और छोड़ो तो तीन, सिक्स फैक्टोरियल, सिक्स थर्टी पे पहुंच गए, अपने को वहां भी नहीं पहुंचना है, मतलब अपना एक ए भी और फिक्स हो गया। फिर आगे चलते हैं, फिर ए से स्टार्ट होने वाले कितने होंगे, दो होंगे, लेकिन अब की बार अपन 628 पे ही पहुंचेंगे, that means वो ए से स्टार्ट नहीं होगा, ठीक है, तो इसके अंदर दो और जोड़ दो, अब अपन पहुंच गए 626 पर, ठीक है, और हमारे पास में ए के बाद में क्या आ गया, अब जो होगा वो ए नहीं होगा। अब बात करते हैं आगे, तो इसके बाद में एन से स्टार्ट होने वाले तो वो भी दो होंगे, तो फिर इसके अंदर दो और जोड़ दो क्योंकि 628 तक ही पहुंचे अपन, that means वो एन से भी स्टार्ट नहीं होगा। फिर क्या आएगा, फिर वाई आएगा, तो वाई से स्टार्ट होने वाले कितने होंगे, दो होंगे, तो अगर और दो ऐड कर देते हैं तो 630 पे पहुंच जाएंगे, अपने को वहां नहीं पहुंचना है, that means Y अपना फिक्स हो गया।
अब अपने को एक ही वर्ड चाहिए तो अल्फाबेटिक ऑर्डर में आएंगे आगे वाले ए और एन, तो ये वर्ड आपका बन जाएगा पूरा R A M Y A N, R A M Y A N. ऐसा कौन सा है? R A M A Y A N, first option जो कि टेंथ का आपका सही आंसर होगा। इस वाले क्वेश्चन को आप थोड़ा सा ध्यान से करें बच्चों, ठीक है, ताकि आपकी कोई गलती ना हो। खास करके वर्ड देकर जब रैंक पूछी जाती है बच्चे आसानी से निकाल लेते हैं, बट रैंक जब दी हुई होती है तो इसको थोड़ा सा आप लोग ध्यान से कीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के अंदर। देखो probability that event A will be three by four. देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कितनी है, three by four, three by four का मतलब point seven five. Probability of B कितनी है बच्चों, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी है आपके पास में two by three, that is point six seven, ठीक है। Let P be the probability that both A and B are occur, then the smallest interval necessarily containing P in the interval, ठीक है ना। तो A and B का मतलब A intersection B का इंटरवल आपको बताना है, P A intersection B, ठीक है। तो देखो आप सबको पता होगा P A intersection B की मैक्सिमम वैल्यू जब निकालनी हो, ठीक है ना, तो एक सेट पूरा का पूरा दूसरे के अंदर आ जाए तभी मैक्सिमम होगी। एक पॉइंट सिक्स सेवन है, एक पॉइंट सेवन फाइव है, that means ये टू बाई थ्री वाली होगी ना, ये इंटरसेक्शन मैक्सिमम हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। That means maximum तो कितना होगा, two by three. Two by three किस किस ऑप्शन में, इसमें और इसमें, that means पहला दूसरा गलत हो गया, तीसरे चौथे में से सही होगा। अब बात कर लेते हैं मिनिमम का, तो मिनिमम कितना हो सकता है, तो मिनिमम जो आपके पास में हो सकता है ए इंटरसेक्शन बी, क्योंकि दोनों का जो सम है वो एक से ज्यादा है, एक से ज्यादा है मीन्स ये वाला केस होगा, एक से ज्यादा कब बनता है, probability of A plus B, जब ये वाला केस बनता है आपके पास, ठीक है। अब इसकी मिनिमम वैल्यू कब होती है, जब बाहर वाली टर्म जीरो हो जाए, और बाहर वाली टर्म जीरो हो जाए मतलब इन दोनों का जो तीनों का जो सम है वो कितना आ जाए आपके पास में, वो आपके सामने वन आ जाए। तो इसको x ले लो, तो ये कितना आ जाएगा point seven five minus x, और ये हो जाएगा point six seven minus x. तीनों का सम कितना होगा वन, क्योंकि बाहर वाली क्या होनी चाहिए जीरो। इसको आप कैलकुलेट करोगे तो आपको मिलेगा फाइव बाई ट्वेल्व, ठीक है ना। एक्स की वैल्यू कितनी आएगी फाइव बाई ट्वेल्व, और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन, जो कि आपका सही है क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर। क्लियर है सबको? चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में दिया mister A and mister B are playing a series of basketball game, the first one to win four game wins the series. देखिए first one to win four games win the series, ठीक है। In the first three games mister A had two wins and mister B had one win, ठीक है ना। पहले आपके पास में जो तीन गेम है, mister A had two win, A दो जीतता है और बी आपके सामने कितना है, एक जीतता है, ठीक है ना। टोटल कितने हैं, चार मैच है आपके पास में, ठीक है। और जो भी आपके पास में The first one to win four games wins the series, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, assume that both team are equally probable to win matches, means दोनों की प्रोबेबिलिटी बराबर है one by two, one by two जीतने की। Then probability that the mister A will win the series is, तो ए किस किस तरीके से जीत सकता है इसके बारे में बात करनी है। तो देखो सीरीज जीतने के लिए ए को क्या करना पड़ेगा, देखो या तो ऐसा करे ए दोनों के दोनों ही जीत जाए, ठीक है ना, पहला मैच भी ए जीत जाए और दूसरा मैच भी ए जीत जाए, ठीक है, तो दो मैच जीतते ही वो क्या हो जाएगा, सीरीज जीत जाएगा। क्योंकि जो पहले आपके पास में आ, बोला गया है if first one to win four games win the series, the first one to win four games, ठीक है, आ, वो आपके पास में क्या हो, सीरीज जीत जाता है। एक पॉसिबिलिटी तो यह हो सकती है। दूसरा ये हो सकता है कि पहले वाला जैसे हार जाए, पहले दो में से एक हार जाए और एक जीत जाए और उसके बाद में एक जीत जाए, ठीक है ना, एक हार जाए और एक जीत जाए और उसके बाद में एक मैच जीत जाए तो भी वो सीरीज जीत जाएगा। और या फिर आपके पास, अच्छा इन ये इंटरचेंज भी हो सकता है कि पहला जीत जाए, दूसरा हार जाए, फिर तीसरा जीत जाए, ठीक है, तो भी वो सीरीज जीत जाएगा ये, ठीक है ना। एक को जिताना है आपको, लास्ट में एक क्या हो जाना चाहिए, जीत जाना चाहिए। या ऐसा भी हो सकता है कि पहले दो में से हार जाए, ठीक है, जो चार मैचों की सीरीज है, ठीक है, इस ऑर्डर के अंदर कोई भी एक इसमें से जीत जाएगा और दो क्या हो जाएगा, हार जाएगा, और फिर उसके बाद में चौथा मैच हार जाए तो इस केस में भी क्या हो जाएगा, वो सीरीज जीत जाएगा, ठीक है। तो ये तरीके हो सकते हैं। तो इसके तो कितने हो गए, वन बाई फोर। इसमें ई एस और एस ई दो तरीके से हो सकता है, सो टू और वन बाई टू सबकी प्रोबेबिलिटी है, so one by two, one by two, one by eight हो जाएगा। हारने की जीतने की बराबर है प्रोबेबिलिटी। इसमें तीन केस बन सकता है, पहले वाला जीते, दूसरा जीते और तीसरा जीते, और सबकी probability one by two, one by two, तो वन बाई सिक्सटीन। एलसीएम ले लीजिए सिक्सटीन, फोर से डिवाइड करोगे फोर, एट से two into two four plus three, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, that is eleven by sixteen, ठीक है। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन जो आपका सही आंसर होगा। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टीन के अंदर आपको दिया गया है the sides of a six sided die are labelled as zero zero one minus one iota and minus iota, where if two such dice are rolled then the probability that the sum of the two outcome vanishes. अच्छा देखिए सम कैसे कैसे हो सकता है, जीरो, या तो दोनों पे जीरो आ जाए, या एक पर वन और एक पे माइनस वन आ जाए, ये इंटरचेंज भी हो सकता है ना, वन और माइनस वन, या फिर आपके पास में एक पर आयोटा और एक पर माइनस आयोटा, ये भी आपका इंटरचेंज हो सकता है। देखो जीरो आने की प्रोबेबिलिटी क्या है पहले डाइस पर, तो पहले पर क्या क्या है, zero zero one minus one iota minus iota, दो बार जीरो आ सकता है और आपके पास में टोटल छह आउटकम है। ऐसे ही दो बार आउटकम आ सकता है और दो बार जीरो आ सकता है दूसरे वाले पर भी, और उसके अंदर भी अच्छे आउटकम है। तो ये तो पहला केस हो गया। अब आपके पास चॉइस है तो ये जुड़ेगा यहाँ पर।
अब वन और माइनस वन आए तो वन देखो एक ही बार आ रहा है छह में से, तो वन बाई सिक्स और माइनस वन भी एक ही बार आ रहा है, सो वन बाई सिक्स। लेकिन देखो बच्चों ये चीजें इंटरचेंज हो सकती है, ऐसा हो सकता है कि माइनस वन पहले पे आए और वन दूसरे पे आए, इसलिए टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई टू। सेम इसके अंदर रहेगा two time one by six into one by six that is one by thirty six. LCM लीजिए थर्टी सिक्स, यहाँ पर आएगा फोर, यहाँ पर टू और यहाँ पर two, so four plus four eight. So ऐसा कोई ऑप्शन है तो आपका सही आंसर है बिल्कुल आपका four by eight by thirty six. इसको आप फोर से डिवाइड भी कर सकते हो, बट वो ऑप्शन नहीं दिया गया टू बाई नाइन, तो यही फोर्थ ऑप्शन आपका थर्टीन के अंदर क्या होगा बच्चों, आपका सही आंसर होगा। क्लियर है? चले आगे। सो चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं next question, that is question number fourteen. क्या है आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के अंदर देखो आपको तीन प्रोबेबिलिटीज दे रखी है, ई, एफ और जी, ठीक है, और आपको ये प्रोबेबिलिटीज के बारे में बताना है। देखो क्या क्या है, ध्यान से देखिएगा। No two of three drawn balls is red, दो बॉल्स रेड नहीं है, इसका मतलब क्या होगा कि एक रेड हो सकती है या जीरो रेड हो सकती है, ठीक है। तो क्या होगा देखो, या तो जीरो रेड हो तो उस केस में तो ये जो दस है, क्योंकि इस पर कोई कंडीशन नहीं है, तो इन दस में से तीन आपके पास में क्या आ जाए, आ जाए, या एक रेड हो तो दो में से एक रेड आ जाए और बाकी के जो दस है उसमें से आपके पास में दो बॉल आ जाए। तो ये आपके पास में क्या हो जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा आपके पास में probability of E, probability of E will be equal to this, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ऑफ ई की वैल्यू ये, अच्छा टोटल आउटकम्स कितने होंगे बच्चों, ट्वेल्व सी थ्री, छह चार दस और दो बारह, ट्वेल्व सी थ्री, ये प्रोबेबिलिटी ऑफ ई आ गया। ऐसे ही बच्चों आप प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ निकाल सकते हो। एफ में क्या है, no two of three drawn balls is white, मतलब दो व्हाइट नहीं होनी चाहिए। अगेन मींस या तो जीरो व्हाइट और या आपके पास में एक व्हाइट हो सकती है। तो देखो सबसे पहले बात कर लेते हैं, अगर एक व्हाइट होती है आपके पास, एक व्हाइट तो हो सकती है, दो नहीं होनी चाहिए, इस दो नहीं होनी चाहिए मतलब इसका मतलब तीनों व्हाइट हो सकती है, दो या दो से ज्यादा नहीं, या तो जीरो या एक हो सकती है, ठीक है। सो फोर सी वन इसमें से हो गया, तो छह और दो आठ, आठ में से कितना लेना है आपको, दो, और या पूरी की पूरी आप तीनों की तीनों बाकी आठ में से ले लो, ये जीरो हो जाए, divide by twelve C three, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में बात कर लेते हैं आपके सामने तीसरी जो चीज है आपके पास में, no two of three drawn will be blue, तीनों ब्लू नहीं होनी चाहिए, मीन्स या तो एक ब्लू हो सकती है, सिक्स सी वन, तो चार और दो छह, तो छह में से दो होनी चाहिए, और या आपके पास में पूरी की पूरी छह में से तीन हो जाए, divide by twelve C three. अब देखो डिनोमिनेटर तो सबका बराबर है, twelve C three, twelve C three, twelve C three, so जिसका न्यूमरेटर सबसे बड़ा है वो सबसे बड़ा होगा, जिसका न्यूमरेटर सबसे छोटा है वो सबसे छोटा होगा, और अगर कोई वैल्यूज बराबर आती है तो बराबर भी आ जाएगी। तो ई और एफ में से कोई एक क्वांटिटी बड़ी है, चेक कर लेते हैं कौन सी है। अच्छा जी भी हो सकती है, ई एफ जी तीनों में से कुछ भी बड़ा हो सकता है।
ई जी जी ऐसा दे रखा है। सो, इसको आप कैलकुलेशन करेंगे तो कैलकुलेशन करने से आपको इसका आंसर पता चल जाएगा, ठीक है। सो 14 का जो सही आंसर आएगा वो आपका थर्ड आएगा, ई सबसे बड़ा होगा, आप कंपेयर करके देख सकते हो, और जी सबसे छोटा आएगा। So third option will be correct. आप न्यूमरेटर को कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है, डिनोमिनेटर सबका सेम है तो उससे में आपके पास में फिर कोई फर्क नहीं, जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो नंबर सबसे बड़ा होगा, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में। क्या है देखो, a coin is altered so that the probability that it lands on heads is less than 1 by 2. Means head आने की जो probability है एक बटा दो से छोटी है, ठीक है ना। ये आपको बोला गया है कि हेड की जो प्रोबेबिलिटी है that will be less than one by two, sorry है ना, h will be less than one by two. ये आपको दिया गया है कि probability of h will be less than one by two. And when the coin is flipped four time, ठीक है ना, चार बार अगर आप कॉइन को फ्लिप कर रहे हो, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार, then the probability of an equal number of heads and tail, मतलब चार बार जब फ्लिप कर रहे हो तो दो बार आपके पास में हेड आ रहा है, दो बार टेल आ रहा है। सो फोर सी टू पी मान लेते हैं हेड आने की प्रोबेबिलिटी, और वन माइनस पी आ जाएगी टेल आने की प्रोबेबिलिटी, और दोनों की पावर कितनी हो जाएगी टू टू, क्योंकि दो बार हेड आ रहा है, दो बार टेल आ रहा है, और ये दे रखा है आपको one by six. Then the probability that the coin lands on head, तो पी अपन ने किसकी प्रोबेबिलिटी मानी है, हेड की, तो निकाल लेते हैं यहाँ से पी की वैल्यू, देखते हैं कितना आंसर आ रहा है। सो, अगर इसको सॉल्व करेंगे अपन तो फोर सी टू भी सिक्स होता है, दोनों साइड रूट कर दीजिए, so p into one minus p बराबर ये भी सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स हो जाएगा, तो रूट करोगे तो वापस आ जाएगा सिक्स। इसको सॉल्व कर लेते हैं, so six p minus six p square बराबर वन। तो इस क्वाड्रेटिक का जो सॉल्यूशन आएगा six p square minus six p plus one बराबर जीरो। तो इसके दो सॉल्यूशंस आएंगे, उसमें से वो आंसर लेना है जो आपके पास में वन बाई टू से छोटा है, क्योंकि हेड की जो प्रोबेबिलिटी है वो कौन सी है, जो वन बाई टू से छोटी है। क्लियर है? तो इसमें आप चेक कर लीजिए कितना आ रहा है आपके पास, six plus minus thirty six minus four that will be thirty two, b square thirty six, six into four twenty four, so there will be eight, यहाँ पर एट आएगा, divide by two into six, ठीक है। इसमें से टू को बाहर ला के काट दीजिए, so three minus root three divide by six, ठीक है ना, ऐसा आएगा। यहाँ पर थ्री बचेगा, देखो ट्वेल्व आएगा ना, ये ट्वेल्व आएगा, thirty six minus twenty four twelve, so root three, so एक ये आएगा, एक three plus root three by six आएगा। तो देखो थ्री बाई सिक्स है वन बाई टू, तो वन बाई टू माइनस जो होगा वो आंसर होगा, तो बिल्कुल आपका ये आंसर सही है। और वैसे आपको प्लस वाला दिया ही नहीं, अगर देते तो कंफ्यूजन होता कि कौन सा लेना है। बाकी आप देख सकते हो दूसरा वाला वन बाई टू से बड़ा है, तो आपको बोला गया है कि वन बाई टू से लेस होगा। क्लियर? चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के बारे में। क्या है देखो, Hunter shoot simultaneously at wild boar which is killed by exactly one bullet hitting the animal. देखिए तीन है आपके पास में, एग्जैक्टली एक बार में आपके पास में क्या हो रहा है वो आ रहा है, तो P1, P2 और P3, ठीक है ना, ये तीनों है आपके पास में। देखो पहले से अगर हिट हो जाए तो पहले वाले की प्रोबेबिलिटी है टू बाई टेन, ठीक है ना। अगर इससे एग्जैक्टली एक बार में हिट होता है, पहले वाले में से हिट होगा तो बाकी दोनों से नहीं होगा, तो इस ये हो जाएगा चार और वो है आपके पास में छह, तो इसका कितना आ जाएगा छह बटा दस और उसका कितना आ जाएगा चार बटे दस। ऐसे ही P2 निकालना है आपको, P2 के लिए क्या हो जाएगा, P2 वाला करेक्ट लेना है तो ये तो सही रहेगा चार बटे दस और बाकियों को वन में से घटा दो तो ये कितना हो जाएगा आठ बटे दस और ये फिर से चार बटे दस। फिर P3 के लिए तीसरे वाले को करेक्ट लेना है, so that is six by ten, ये तो करेक्ट होगा और बाकियों को वन में से घटा देंगे, सो आठ बटे दस और ये भी छह बटे दस, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इनका रेशियोज निकालना है। तो देखिए डिनोमिनेटर तो सबका सेम है, ठीक है, तो आप ऊपर वालों का रेशियो निकाल दीजिए, इनका कितना आ रहा है छह चार और दो, एक बार लिख लेते हैं सबको ना, या एक काम कीजिए जो कॉमन नंबर है उसको काट देते हैं। देखो ये तो कट जाएगा सबसे, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, ठीक है। P1 P2 P3 का रेशियो चाहिए अपने को, कॉमन नंबर को काटते हैं, देखो ना चार इसमें भी है, चार इसमें भी है और ये कट जाएगा दो बार, ठीक है। दो देखो इसमें भी है, दो इसमें भी है, इसको भी काट दो दो बार, एक दो और कट जाएगा, देखो तीन इसमें है, ये दो और ये कट जाएगा आपके पास तीन बार, बस इतना ही कटेगा। अब इसको लिख लो, ऊपर तो बचा देखो सिर्फ थ्री, यहां पर इसमें क्या बचा सिर्फ एट बचा, थ्री इस टू एट, और इसमें बचा six into three is to eighteen, ठीक है ना। इसमें देखो तीन नंबर छह भी बच गया और तीन भी बच गया, so six into three eighteen, so three is to eight is to eighteen, ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फर्स्ट ऑप्शन, यही है आपका सही आंसर, ठीक है। अच्छा वैसे देखो इसमें आगे और भी पूछा है बट आपका आंसर इससे आ जाएगा क्योंकि वो रेशियो के अंदर क्या होगा बाकी चीजें कट जाएगी, आपको बेस्ट थ्योरम लगाने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। सो सिक्सटीन का जो सही आंसर है बच्चों वो आपका पहला ऑप्शन होगा। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसके अंदर आपको दिया गया है कि if the numbers of fourteen digit numbers which can be form by the using the digits one two three four, one two three और फोर, ठीक है। सेवन आपके पास में दस बार आ रहा है, such that there at least two identical digits between this. अच्छा क्या मतलब हुआ कि यहां पर कम से कम दो सात होने चाहिए, एक्स वन एक्स टू और एक्स थ्री, ठीक है ना। इनकी जो वैल्यूज है वो क्या होनी चाहिए बच्चों, ग्रेटर देन और इक्वल टू टू होनी चाहिए, दो या दो से ज्यादा होनी चाहिए। अच्छा सात इसके पहले भी आ सकता है, मतलब इधर भी कुछ नंबर्स आ सकते हैं एक्स फोर, इधर भी आ सकते हैं एक्स फाइव, ठीक है। लेकिन ये जो पांचों नंबर्स है इनका जो सम होना चाहिए वो कितना होना चाहिए बच्चों, X one plus X two plus X three plus X four plus X five.
ये कितना होना चाहिए, ये होना चाहिए आपके पास में कितना होना चाहिए, 10 होना चाहिए, क्योंकि 7 आपके पास में टोटल तो कितनी बार आ रहा है, 10 बार। इसमें से भी इसकी वैल्यू एटलीस्ट 2 2 2 है, ठीक है, तो 2 2 4 और 2 6, 6 इसमें से डायरेक्ट कम कर दीजिए, क्योंकि 2 2 तो इनको मिलना ही है पहले से, 2 इसको दे दो, 2 इसको, 2 इसको, 2 7 यहाँ पर, 2 यहाँ पर, 2 यहाँ पर, तो 6 तो डायरेक्ट कम कर दो, तो पीछे कितने बचेंगे, 4 7 बच जाएंगे आपके पास में। अब वो जो 4 7 है वो इनमें से कहीं पर भी जा सकते हैं, वो x one x two x three में भी जा सकते हैं और उधर भी जा सकते हैं। तो इसके नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन, तो पांच प्लस चार नौ माइनस एक C five minus one four, so that is eight C four. तो इसका जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा आपका एट सी फोर। ये तो क्या हो गया, ये तो अपन ने ये देख लिया कि कहां कहां पर किस किस तरीके से आपके ये जो सात है वो जा सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर कितने सात जाएंगे, यहाँ पर कितने, यहाँ पर कितने, ये सारी चीजें। अब आपसे क्वेश्चन क्या बोला गया है कि the number of 14 digit number which can be form by the using these digits, ठीक है ना, इसमें से such that there are at least two identical digits between distinct digits, ठीक है, ये है। तो अब ये जो 14 डिजिट्स का जो नंबर है आपके सामने, ठीक है, ये आपने फिक्स कर दिया कि यहाँ पर कितने 7 जाएंगे, वहां पर कितने होंगे, वहां पर कितने होंगे, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, आपको इन नंबर्स को आपस में अरेंजमेंट्स करना है। तो 1 2 3 और 4, इसका 7 का तो हो गया, इतने तरीके से होगा, इनका आपस में कितने तरीके से हो सकता है, 4 फैक्टोरियल तरीके से इनको आप आपस में अरेंज कर सकते हो, क्योंकि 7 तो आपने इसके बीच में डाल ही दिया। इसको सॉल्व करते हैं, कितना आता है देखो, 8 into seven into six into five divide by twenty four into four factorial, कितना आएगा देखो, 8 इंटू ट्वेंटी फोर थ्री, थ्री से कट जाएगा 2, सो 14 into five into four factorial हो जाएगा 5 फैक्टोरियल। सो 14 इंटू फाइव फैक्टोरियल ये दे रखा है देखो बच्चों आपको k into five factorial, तो k की वैल्यू कितनी होगी बच्चों, 14। सो थर्ड ऑप्शन जो होगा आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है? तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 17। आगे चल लेते हैं बच्चों, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में। क्या है देखो, how many factors are the perfect square, तो उसके लिए इसके प्राइम फैक्टर्स करने होंगे बच्चों। 2 की पावर 5 की पावर 2, पहला वाला क्या है, 5 की पावर 2 25, 36 क्या होता है बच्चों, 2 की पावर 2 इंटू 3 की पावर 2, ठीक है ना, आ, ये होता है आपके पास में 4 इंटू नाइन थर्टी सिक्स, बिल्कुल। 52 होगा 2 into twenty six, two into thirteen into thirteen, तो क्या आएगा देखो, 2 की पावर 4, उसको परफेक्ट स्क्वायर के फॉर्मेट में लिखना है ना, 2 स्क्वायर की पावर 2, दो और दो चार, तो ऐसे लिखो, 5 की पावर 2 की पावर 1 है ना, 3 की पावर 2 उसकी पावर 1, और 13 की पावर 2 तो हो ही नहीं सकती क्योंकि ये तो कितना है, 13 की पावर 1 ही है, तो ये तो अंदर ही रहेगा, ऊपर कितना है 0।
चलो तो आपको परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर निकालना है तो अंदर वाले को नहीं देखना है, बाहर वाले को देखना है। Two plus one that is three, one plus one that is two, one plus one zero plus one. इसमें टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स का फॉर्मूला लगा दीजिए, ठीक है ना। अंदर टू टू कर दीजिए, जिसमें नहीं हो रहा है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, जिसमें हो रहा है उसमें कर दीजिए। तो ये परफेक्ट स्क्वायर होगा नहीं, that means इसकी पावर जीरो हो जाएगी, तो यहाँ पर वन आ जाएगा। So two into two four, four into three twelve, number of perfect square factors will be twelve. ठीक है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। आगे चल लेते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में बात कर लेते हैं। देखो क्या है, we have 19 identical gems available with us which are needed to be distributed among A, B and C such that A always get an even number of gems, then the number of ways this can be done each. देखो 19 टोटल है, A को आपको इवन नंबर में देने हैं, ठीक है। तो सबसे पहला अपन क्या करें, सबसे पहले अपन ये कर सकते हैं कि A को अगर इवन नंबर में देने हैं, हमारे पास में 19 एक समान गोलियां हैं और A को इवन नंबर में देना है, मतलब ये हो गया कि A को 18 दे दे अगर अपन, ठीक है, तो पीछे कितनी बचेगी अपने पास में, पीछे एक गोली बचेगी, ठीक है। तो एक गोली आ, अच्छा आपको 19 identical gems available with us which are needed to be distributed among A, B and C such that A always gets even number of, A को इवन नंबर मिलना चाहिए, B C के लिए कोई कंडीशन नहीं है, तो पीछे एक बचेगी, उसको B और C में बांट देंगे। या ये ऐसा हो सकता है कि A के पास में 16 हो जाए, ठीक है, A के पास में 16 हो जाए तो B और C के पास में कितने बचेंगे, तीन बचेंगे, तो उन तीन को बांट देंगे, ठीक है। ऐसे ही आपके पास में क्या आएगा, A के पास में कितने आ जाए, A के पास में सोलह के बाद कितने, 14 आ जाए, तो B और C के पास में कितने आएंगे, पांच आएंगे। तो ये कैसे बनेंगे आपके पास में, इन सबको ऐड कर देंगे जो भी आंसर आएगा। इसको एक बांटना है दो में, तो एक को एक मिलेगा, एक को जीरो मिलेगा, लेकिन किसको क्या मिलेगा, तो उसके लिए फॉर्मूला लगाते हैं non negative integral solution. One plus two three, three minus one two, two C two minus one that is two C one. यहाँ पर तीन प्लस दो पांच माइनस एक, so there will be four C one. ऐसे ही आएगा बच्चों सिक्स सी वन, ठीक है। और लास्ट में जब आप ऐसे करते करते इसको जब जीरो कर दोगे कि ए को जीरो मिले, तो बी प्लस सी को कितना मिल जाएगा पूरा, 19 plus two twenty one minus one that is twenty C one. A को जीरो भी मिल सकता है, that is also even. इन सबको जोड़ दो तो two plus four plus six up to twenty तक कितने नंबर्स होंगे, जोड़ के देख लो कितना आ रहा है। That will be two common, ten into eleven by two, two से टू कट गया, एक सौ दस। यही है बच्चों सही answer, that is fourth option. Clear है सबको? चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के बारे में।
क्या है question number twenty, an eight digit telephone number consist of exactly two zeros. देखो उसमें दो तो जीरो होंगे आपके पास। One of the digit is repeated thrice, एक डिजिट ऐसा है जो तीन बार आ रहा है, वो कौन सा डिजिट है उसके बारे में नहीं है, बट वो जीरो तो नहीं होगा क्योंकि जीरो एग्जैक्टली दो बार आ रहा है, that mean zero तीन बार नहीं आ रहा है। फिर आगे चलते हैं, remaining three digits are all distinct, ठीक है। अच्छा, एक डिजिट जो है आपके पास में वो रिपीट हो रहा है तीन बार, और बाकी जो एक डिजिट तो इसमें फिर तीन बार आ जाएगा, और बाकी के जो नंबर्स है, ठीक है, वो आपके सामने क्या होंगे, बिल्कुल डिस्टिंक्ट होंगे, इसमें से कोई भी रिपीट नहीं हो रहा है। बी सी डी इस टाइप का नंबर बनाना है आपको। If the first three digits from left to right are nine eight seven, देखो तीन डिजिट्स आपके नाइन एट सेवन है, इसका मतलब ये जो चार डिजिट आपके पास में है ना, बी सी डी और ए, ठीक है, उसमें से तीन डिजिट तो नाइन एट सेवन है, इसका मतलब एक डिजिट कोई और होगा नाइन एट सेवन और जीरो के अलावा, तो आपके इन चार के अलावा बाकी कितने बचेंगे, सिक्स डिजिट्स जो बचेंगे उसमें से आपको एक डिजिट सेलेक्ट करना है, ठीक है ना, छह में से एक आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। सो सबसे पहले तो आपको यही काम कर लो, छह में से एक को सिलेक्ट कर लो, सिक्स सी वन। अब देखो इसमें दो केसेस बन सकते हैं, क्या कि जो पहले जो तीन डिजिट है ना नाइन एट सेवन, ठीक है, उसमें आपके पास में ऐसा हो सकता है कि जो एक डिजिट तीन बार रिपीट हो रहा है वो इसमें से हो जाए, और या ऐसा हो सकता है कि जो अपन ने अलग से जो सिलेक्ट किया ना एक डिजिट वही रिपीट हो जाए। तो पहला केस वो ले लेते हैं कि जब अपन ने जो अलग से सिलेक्ट किया है वो डिजिट आपका रिपीट हो रहा है, ठीक है, तो वो जो डिजिट आएगा that means इसके अंदर आएगा। सो ए ए ए और दो जीरो को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो, five factorial by three factorial into two factorial. एक केस तो आपका ये बन सकता है। इसमें कौन सा आपका रिपीट हो रहा है, ए ए ए वाला, ये रिपीट हो रहा है ना, ये वाला केस। प्लस एक केस और बन सकता है, उसमें भी एक सिलेक्ट तो करना पड़ेगा, लेकिन इस बार जो आप सिलेक्ट, आपने एक सिलेक्ट किया किसके लिए, अरेंजमेंट्स करने के लिए, ठीक है, लेकिन जो रिपीट हो रहा है ना वो इन तीनों में से कोई रिपीट हो रहा है, ठीक है, तो इन तीनों में से भी एक को सिलेक्ट करना पड़ेगा कि किसको रिपीट करना है, नाइन को करना है, एट को करना है या सेवन को करना है। अब देखो मान लेते हैं कि एट रिपीट हो रहा है, तो नाइन एट सेवन, अब आपके पास में दो तो एट है, दो आपके पास में जीरो है जो आप जो रिमेनिंग फाइव डिजिट है, और एक आपके पास में जो आपने अलग से जो भी सिलेक्ट होकर के आया वो ए वाला डिजिट है। इसका अरेंजमेंट्स करना है, तो इसका अरेंजमेंट कितने तरीके से हो सकता है, that is again five factorial by two factorial into two factorial, ठीक है, क्योंकि इस बार एट एक पहले ही आ चुका है ना, उसको आपको अरेंज नहीं करना है, इसमें से जो रिपीट हुआ है उसको अरेंज करना है जीरो जीरो और ए, इसका अरेंजमेंट इतने तरीके से होगा। ये कैलकुलेट करो, देखो सिक्स से सिक्स कट जाएगा तो ये तो आएगा साठ, यहां पर देखो चार आएगा तो चार एक सौ बीस, तो ये तीस हो जाएगा। तो छह गुणा तीन अठारह, अठारह गुणा three there will be five forty, तो टोटल आ जाएगा आपके पास में सिक्स हंड्रेड तरीके से आप ये नंबर बना सकते हैं। लेकिन आपसे देखो आगे क्वेश्चन में क्या पूछा है, then the probability of having only one nine one eight and one seven, तो इसकी क्या प्रोबेबिलिटी होगा कि उस नंबर में सिर्फ एक बार नाइन, एक बार एट और एक बार सेवन है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपने ये जो पहला केस बनाया था ना, ये तो आ जाएगा ऊपर, तो इसे ये तो कितना है सिक्सटी, क्योंकि इसमें नाइन एट सेवन एक एक बार ही आ रहा है, रिपीट हमने किसको किया था ए को, और टोटल आउटकम जो हमने निकाले वो कितने सिक्स हंड्रेड, तो एक जीरो कट जाएगा, छह से छह कट जाएगा, तो एक बटा दस आपका आंसर आ जाएगा। और ऐसा ऑप्शन आपको दिया है, that is third option, जो कि आपका सही आंसर होगा बच्चों। क्लियर है? चलिए कोई डाउट हो तो दोबारा देख सकते हो इसको। फिर चलते हैं आगे, बात कर लेते हैं हमारे जो इंटीजर टाइप क्वेश्चन है उनके बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन, इसको करने से पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो थोड़ा r into r plus one, ये है आपके पास में r into r plus one, साथ में है आपके पास में twenty factorial divide by r plus one factorial into twenty minus one will be nineteen minus r factorial. ऐसे नीचे वाले को सोल्व कर लो बच्चों, twenty factorial divide by, divide में जो आएगा उसको ऊपर ले जाओ, that is r factorial into twenty minus r factorial. अब जो जो कट रहा है उसको उसको काट दो, तो देखो ट्वेंटी से तो ट्वेंटी गया और अभी कुछ नहीं कट रहा है, तो फिर आगे सोल्व करते हैं। देखो आर आर प्लस वन, यहां पर आर फैक्टोरियल नीचे आर प्लस वन, तो नीचे वाला बाहर निकल जाएगा आर प्लस वन, और फिर आर फैक्टोरियल से आर फैक्टोरियल कट जाएगा, ऊपर आ जाएगा twenty minus r into nineteen minus r factorial, वो नीचे वाले से कट जाएगा, बस ये बच जाएगा, इसको भी काट दो। So twenty into sigma r minus sigma r square, इसमें वैल्यूज पुट कर दीजिए आप कहां से कहां तक, जीरो से लेकर नाइनटीन तक, तो आपको लेमडा मिल जाएगा, और जब लेमडा मिल जाएगा तो उसमें अपन क्या कर सकते हैं, उसके डिजिट्स का सम निकाल सकते हैं। कितना आ रहा है देखो, twenty into sigma r, r की वैल्यू कितनी है बच्चों नाइन, जीरो से स्टार्ट हो या वन से, sigma r sigma r square में कोई फर्क नहीं पड़ता। सो नाइनटीन इंटू ट्वेंटी बाई टू, ये कट जाएगा दस बार, फिर minus sigma r square that is nineteen into twenty into thirty eight और वन थर्टी नाइन बाई सिक्स, कितना आ रहा है देखो तेरह, ये कट जाएगा दो बार, दो से कट जाएगा दस बार। सो नाइनटीन इंटू टेन वन नाइनटी आ जाएगा कॉमन, पीछे बचेगा twenty minus thirteen that is seven, nineteen into seven one three three zero. तो ये आएगा बच्चों हमारा लेमडा। तो लेमडा के डिजिट्स का सम कितना होगा बच्चों, तीन प्लस तीन छह और एक सात, और यही है बच्चों आपका सही आंसर।
ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर वन। ठीक है, इंटीजर टाइप का पहला क्वेश्चन। आगे चल लेते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में, क्या है आइए देखते हैं। तो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। और क्वेश्चन नंबर टू में देखिए अपने को क्या करना है। Let there are four boys and four girls are standing in a row. If m is the number of ways in which all the girls are consecutive. देखिए चारों गर्ल्स को एक साथ बिठाना है तो इसको ग्रुप बना दीजिए एंड चार बॉयज और एक ग्रुप को कितने तरीके से अरेंजमेंट्स कर सकते हो, फाइव फैक्टोरियल, और साथ में इस ग्रुप के अंदर गर्ल्स को अरेंज कितने तरीके से कर सकते हो, फोर फैक्टोरियल तरीके से। क्लियर, ये तो हो जाएगा आपके पास में कितना m। ऐसे ही देखो बच्चों कैलकुलेट करते हैं n। n कितना होगा, n calculate करने के लिए क्या करना है, three boys are the consecutive, तीन बॉयज को कॉन्जिक्यूटिव है तो इसमें देखो क्या करेंगे अपन, पहले तो देखो चारों गर्ल्स को बिठा दो आप, कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो, फोर फैक्टोरियल तरीके से। अब आपको क्या करना है, जो चार बॉयज है उसमें से तीन बॉयज का एक ग्रुप बनाना है, तीन बॉयज का एक ग्रुप बनाना है, तो उसके लिए चार बॉयज में से तीन बॉयज को सिलेक्ट करो, ठीक है, और एक एक अलग बॉय रह जाएगा, ठीक है, तो पीछे वन सी वन वो तो वन हो जाएगा, ठीक है। तो चार में से तीन को सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करके इस ग्रुप में इनका अरेंजमेंट्स कर दो कितने तरीके से, थ्री फैक्टोरियल तरीके से। अब क्या करो, अब ये जो दो ग्रुप है इनको इस पांच गैप में डाल दीजिए जहां पर आपने गर्ल्स को बिठाया है, ठीक है ना। इसके बीच में कितने ग्रुप्स होंगे, जहां पर गर्ल्स बैठी है इसके बीच में, तो हमेशा तीन बॉयज एक साथ जाएंगे किसी भी एक ग्रुप, एक इस एक गैप के अंदर, और उसके अगल बगल दोनों साइड में क्या रहेगी, गर्ल्स रहेगी आपके पास। तो exactly three boys are consecutive रहेंगे। तो यहां पर आप क्या कीजिए, फाइव में से दो क्या कर लीजिए, दो गैप सेलेक्ट कर लीजिए और उसके ऊपर इन दो ग्रुप में, क्योंकि दोनों की साइज डिफरेंट है, तो उसको टू फैक्टोरियल तरीके से क्या कर सकते हो बच्चों, अरेंज कर सकते हो। क्लियर, इसको कैलकुलेट करते हैं, देखो कितना आएगा, फोर सी थ्री होता है फोर, ये फोर फैक्टोरियल, ये फोर, ये three factorial, five C two को लिखा five into four by two into two factorial, तो ये तो कट जाएगा, ये बन जाएगा बच्चों five into four into three factorial five factorial, ये फोर फैक्टोरियल, तो फाइनली आ जाएगा five factorial into four factorial into four. ये हो गया आपके पास में कितना बच्चों, एन, एम और एन आ गए। आगे क्या करना है देखो नेक्स्ट केस के अंदर, नेक्स्ट केस में आपको गर्ल्स और बॉयज को ऑल्टरनेट बिठाना है। क्या है, P denotes the number of ways in which five gentlemen and five ladies can stand in a row such that ladies and gentlemen are alternate. अच्छा इसमें पांच पांच है ना, तो इसमें P के लिए क्या करो, पहले देखो आप पांच बॉयज को बिठा दो कहीं पर भी, so there will be five factorial, ठीक है। अब आपको क्या करना है देखो, इसको ऑल्टरनेट बिठाना है, तो ऑल्टरनेट बिठाने का क्या मतलब होगा, देखो जो आपने पांच बॉयज को बिठाया है उसमें से ये कंफर्म है कि यहां पर तो आपको गर्ल्स को बिठाना ही बिठाना है, ठीक है ना। ये चार तो जगह फिक्स है कि यहां पर आपको गर्ल्स को बिठाना है, बस आपको एक जगह सिलेक्ट करनी है कि आप इधर वाली सिलेक्ट करना चाहते हो या इधर वाली सिलेक्ट करना चाहते हो। दो, जो भी आप दोनों में से एक सिलेक्ट करोगे, ठीक है, उसके बाद में जो भी जगह आपके पास में आएगी, चार पहले से आपके पास फिक्स थी, एक और फिक्स हो जाएगी, उन पांच पोजीशन पर आप उसको फाइव फैक्टोरियल तरीके से अरेंजमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको P को डिवाइड करना है किससे, m plus N से। M अपने निकाला था five factorial into four factorial, और साथ में है बच्चों आपके पास में n की value five factorial into four factorial into four. क्या आ रहा है चेक कर लीजिए। देखो एक फाइव फैक्टोरियल तो कट जाएगा कॉमन आके, ऊपर बचेगा टू इंटू फाइव फैक्टोरियल या फोर फैक्टोरियल फिर से कॉमन आएगा वन प्लस फोर फाइव, तो ये भी बन जाएगा फाइव फैक्टोरियल, तो इससे ये भी कट जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा टू, और यही है बच्चों आपका इसका सही answer, that is zero two. Clear है, that is question number two. चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का आंसर टू, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर क्या आता है देखते हैं, थ्री आता है या कुछ और आता है, वो तो सॉल्व करेंगे तभी पता चलेगा। क्या है देखो, सबसे पहले सिग्मा कैलकुलेट करना है अपने को एस एन, फिर आपको एल निकालना है एस एन की हेल्प से। तो आइए वन बाय वन करते हैं। इसको अपन ने कैलकुलेट किया तो टी पर सिग्मा लगा हुआ है, तो टी कहां कहां पर है देखो, सिर्फ इसमें है, इसमें पुट किया अपन ने तो बना R C zero into four की power zero plus R C one into four की power one, T equal to zero से आर माइनस वन तक जाना है, so that is one plus R C two into four का होल स्क्वायर। ऐसे चलते चलते अपन चले गए कहां तक, R C R minus one into four की पावर आर माइनस वन। अब देखो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, अगर एक टर्म और होती, कौन सी, R C R into four की पावर are, तो अपना काम बन जाता, एक्सपेंशन बन जाता। तो कोई बात नहीं, ये नहीं थी तो ये ऐड कर दी और इसको सब्ट्रैक्ट कर दी, R C R into four की पावर are. तो ये तो क्या बन गया बच्चों, यहां से लेके यहां तक, ये तो बन गया वन प्लस फोर की पावर are का एक्सपेंशन और माइनस आर सी आर कितना हो गया, वन इंटू फोर की पावर are. तो ये आ गया आपके पास। ये क्या है आपके पास में, ये है फाइव की पावर आर माइनस फोर की पावर are, ये आ गया। चलो ये क्या है अपने पास में, ये इसकी कैलकुलेशन है, ठीक है। अब इसकी जगह पर इसको पुट कर देते हैं, फिर आगे बात करते हैं। तो इसकी जगह पे क्या पुट करेंगे, फाइव की पावर आर माइनस फोर की पावर are. तो ये बन गया देखो नया question, N C R five की पावर आर माइनस फोर की पावर are, ठीक है। फिर से देखो दो चीजें बनेगी अब की बार अपने पास में। अब की बार दो क्या बनेगी, जब आप इसमें ये सिग्मा कंप्लीट हो गया ना, आर की वैल्यू वन से लेके एन तक पुट करोगे तो देखो N C one into five की पावर वन, पहले पहली वाली सीरीज को लिख रहा हूं ना, N C two into five square up to N C N five की पावर एन, ये होगा, और माइनस N C one into four plus N C two into four का square N two N C N four की पावर एन। तो इसमें भी एक गड़बड़ है, क्या इसमें एन सी जीरो नहीं है, तो एन सी जीरो इसमें भी ऐड किया और इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया। इसमें एन सी जीरो नहीं है, इसको ऐड किया और इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो ये तो कट जाएगा वापिस क्योंकि बीच में माइनस साइन है, और ये बन जाएगा क्या, वन प्लस फाइव की पावर एन that is six की पावर एन माइनस ये बन जाएगा कितना, किसका एक्सपेंशन है, वन प्लस फोर की पावर एन that is five की पावर एन और डिवाइड बाई सिक्स की पावर एन। तो ये बन गया आपके पास one minus five upon six की पावर एन। ये अपन ने दोनों सिग्मा कैलकुलेट कर लिए, मींस ये एस एन की वैल्यू आ गई हमारे पास में। अब जब एस एन आ गया तो अपन एल भी निकाल सकते हैं, क्योंकि एल निकालने के लिए तो क्या करना है, यहाँ पर एस एन की वैल्यू पुट करनी है, और एस एन कितना आया है हमारे पास में, one minus five by six की पावर एन। इस पर क्या करना है आपको, सिग्मा लगाना है एन बराबर वन से इनफाइनाइट, तीन बार सिग्मा था तो वन से वन कट गया, ये माइनस माइनस प्लस हो गया। इसमें वैल्यूज पुट कर दो, सो फाइव बाई सिक्स पहली टर्म, फाइव बाई सिक्स का होल स्क्वायर दूसरी टर्म, इसमें क्योंकि एनसीआर तो है नहीं कहीं पर, लास्ट में इनफाइनाइट आ जाएगा, तो that is a infinite GP जिसका सम होगा five by six divide by one minus five by six, six से सिक्स कट जाएगा, नीचे वन आ जाएगा, तो फाइव आंसर आएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा हमारे पास में वो कितना आएगा, फाइव। ठीक है, और यही है हमारा करेक्ट आंसर। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या है question number four, value of the greatest integer less than और equal to root five plus two की power six is I, then the sum of the digits of I. देखिए अपन ऐसे क्वेश्चंस किए पहले भी काफी बार किए हैं। क्या करना है आपको, रूट फाइव प्लस टू की पावर सिक्स इसको कैलकुलेट करना है, और साथ में रूट फाइव माइनस टू की पावर सिक्स इसको कैलकुलेट करना है। ठीक है, ये तो क्या है, ये तो है आई प्लस एफ, ठीक है ना, ये तो क्या होगा आई प्लस एफ, और ये कितना होगा एफ डैश, और एफ प्लस एफ डैश हमें पता है किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। ठीक है ना, एडवांस में भी एक क्वेश्चन आया था, उसमें भी अपन एफ माइनस एफ डैश किया था। जब एफ माइनस एफ डैश करते हो तो जीरो आता है, एफ प्लस एफ डैश हमेशा वन आता है, और बाकी अभी हम डिस्कस कर लेंगे वन क्यों होता है। तो इसको पहले तो कैलकुलेट करते हैं कितना आएगा। So two time six C zero, ठीक है, रूट फाइव की पावर सिक्स that is five का क्यूब, और बाकी टर्म जीरो हो जाएगी। फिर सिक्स सी वन कट जाएगा, सिक्स सी टू आएगा, that is root five की पावर फोर that is five का स्क्वायर इंटू टू का स्क्वायर। फिर आएगा बच्चों six C four into five into two की पावर फोर, और फिर आएगा बच्चों six C six into two की पावर सिक्स। इसको कैलकुलेट किया अपन ने पूरा तो कितना आया देखो, टू टाइम सिक्स सी जीरो वन होता है, फाइव हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, फिर six C two six into five thirty by two fifteen, या एक काम करें फाइव और फाइव स्क्वायर है सो वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है ना, six divide by two three, four into three कितना हो जाएगा बच्चों ट्वेल्व। फिर आगे चलते हैं, देखो कितना आ रहा है six into five into five, ठीक है, यहाँ तो सिक्स सी सिक्स है, ठीक है, तो वहां पर तो कुछ आएगा नहीं, तो यहाँ पर देख लेते हैं कितना six C four six C two बराबर ही होता है, सो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, five into five twenty five, six by two again हमारे पास में कितना होगा थ्री, और इस बार सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू थ्री कितना हो गया फोर्टी एट, और लास्ट में है आपके पास six C six into two की power six that is sixty four. तो ये सारी कैलकुलेशन अपन कर सकते हैं। देखो ये कैलकुलेशन करने के बाद में देखो जो भी नंबर आएगा that is a even integer, ठीक है ना, ये क्या है कि इवन इंटीजर, और ये किसके बराबर है, ये i plus f plus f dash इसके बराबर है, ठीक है, i plus f plus f dash. अच्छा ये अगर इवन इंटीजर है, ये इंटीजर है तो ये भी इंटीजर होगा, ठीक है, सिंपल सी बात है, ये इंटीजर है, ये इसके अंदर एड हो रहा है और एक इवन इंटीजर आ रहा है, means f plus f dash integer होगा। और आपको पता है कि f फ्रैक्शनल पार्ट होता है जो जीरो से वन के बीच में होता है, दोनों को जोड़ोगे तो जीरो से टू के बीच में आ सकता है, और जीरो से टू के बीच में सिर्फ एक ही इंटीजर हो सकता है, that is कितना आपके पास में, that is one, ठीक है, that means ये एक वन होगा, तो इसको उधर ले जाके घटा दीजिए ना इस इवन इंटीजर्स में से, तो आपको आई की वैल्यू मिल जाएगी। आई की वैल्यू आएगी आपके पास में सेवन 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 इस टाइप की, ठीक है, जो भी एक डिजिट आएगा, फोर डिजिट का एक नंबर आएगा, एक डिजिट और आएगा, और इसको भी आप चेक कर लीजिएगा क्या आएगा। इन सब का आपको सम करना है, तो जब सम करोगे डिजिट्स का, ये कैलकुलेशन आप कर लीजिएगा, तो आपका जो सही आंसर आएगा इसका वो होगा बच्चों ट्वेंटी सिक्स। क्लियर। चलिए इसी के साथ बात कर लेते हैं अपने पेपर का last question, that is question number five. क्या करना है आइए देखते हैं। देखो ऐसा क्वेश्चन हमारे पास में एडवांस में भी आया था, यहाँ पर भी फिर आया है, ठीक है। तो देखो क्या करना है, सबसे पहले तो ये टर्म को जैसे ही देखा एक का डिफरेंस जीरो और वन में, तो ये हो जाएगा twelve C one divide by twelve into ten C one, ठीक है। ऐसे ही इस दोनों को देखा twelve C two plus twelve C two divide by twelve into ten C two, ऐसे चलता रहेगा। लास्ट में कितना आ जाएगा twelve C ten divide by twelve into ten C ten, ऐसा आएगा। ऐसा करने से क्या हुआ, हमारे जो नीचे वन टू थ्री टेन थे ना वो सब ट्वेल्व बन गए, अब ये बना twelve C one into ten C one, ये है twelve C two into ten C two, और ऐसे चलता रहेगा हमारा कहां तक, twelve C ten into ten C ten, ठीक है। और हमें क्या करना है, हमें इसका सम कैलकुलेट करना है, ठीक है। अब इसका सम कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसका सम कैलकुलेट करने के लिए इसको कांस्टेंट बनाते हैं। तो इसको लिखा अपन ने ट्वेल्व सी वन को लिख दिया ट्वेल्व सी इलेवन, तो इलेवन प्लस वन ट्वेल्व। इसको लिखा अपन ने twelve C ten, so twelve C ten और टेन सी टू दोनों मिलके कितना हो जाएगा बच्चों हमारे पास में, ये दोनों मिलकर के हो जाएंगे हमारे पास में twelve C ten into ten C two, तो ये आ जाएगा हमारे पास में कितना, ट्वेल्व आ जाएगा। ऐसे लास्ट में टेन प्लस टू ये भी ट्वेल्व हो जाएगा। तो ये सारी टर्म्स हमारे पास में इस तरीके से आ जाएगी, ठीक है। और ऐसा जब भी हमारे पास में होता है, ठीक है, तो अपन क्या करते हैं, अपन दो एक्सपेंशन लिखेंगे यहाँ पर, एक वन प्लस एक्स की पावर ट्वेल्व और एक लिखेंगे वन प्लस एक्स की पावर टेन का एक्सपेंशन, और दोनों में से किसका कोएफिशिएंट निकालेंगे, एक्स की पावर ट्वेल्व का। तो दोनों को मल्टीप्लाई करके एक्स की पावर ट्वेल्व का जब कोएफिशिएंट्स देखोगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी टू सी कितना, यहाँ पर कितना आया था हमारे पास में, यहाँ पर आया था इलेवन और वन, ठीक है ना, इधर कितना आया था ये, तो ट्वेल्व आएगा, और ट्वेल्व को आप क्या लिख सकते हो, टेन भी लिख सकते हो। लेकिन बच्चों इसमें एक गड़बड़ होगी, एक गड़बड़ क्या होगी, इसमें जब आप ट्वेल्व का या टेन का जिस पर का भी कोएफिशिएंट देखोगे तो उसमें एक कोएफिशिएंट और आएगा जो हमारी इस सीरीज में नहीं है, ठीक है। उस कोएफिशिएंट्स को आपको इधर ला करके सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, तो वो यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने minus one divide by twelve. अब आप कंपेयर कर सकते हो, तो यहाँ पर आएगा ए और यहाँ पर है बी, तो ए की जगह पर वन और बी की जगह पर ट्वेल्व, तो दोनों का जब सम कैलकुलेट करोगे तो वो आएगा बच्चों थर्टीन, ठीक है। ये माइनस वन कहां से आया इसके बारे में अगर अपन बात करें तो देखो यहां से जब आप इसका एक्सपेंशन लिखोगे ना तो इसमें x की पावर ट्वेल्व के लिए जैसे ट्वेल्व सी जीरो, ठीक है, ट्वेल्व सी जीरो या, या इसको ट्वेल्व सी ट्वेल्व लिख दिया इंटू एक्स की पावर ट्वेल्व, और इधर से आपके पास में आएगा टेन सी जीरो, तो ये तो कोएफिशिएंट इसमें नहीं है ना हमारे पास में, ten C zero into twelve C twelve ये भी एक कोएफिशिएंट आएगा जो कितना होगा, वन होगा, तो वो इसमें नहीं है, ठीक है, तो वो इसमें एड और सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो एडिशन करने के बाद में ये इसके बराबर होगा ट्वेंटी टू सी टेन के बाद, ठीक है, और जो रिमेनिंग जो आपके पास में जो आपने एक माइनस करोगे जब इसको एड और सब्ट्रैक्ट करोगे तो वो माइनस वन यहाँ पर बच जाएगा। तो ए आपके पास में कितना आ जाएगा वन और बी ट्वेल्व एड किया तो इसका सम कितना आ गया बच्चों थर्टीन। क्लियर है। और ये था आपके इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन, इसी के साथ आपका इसका सॉल्यूशन कंप्लीट हो जाता है। ओके बच्चों, thank you very much.